Hello dear students, welcome to our class. ये आपकी हिंदी की बुक जिसका नेम है वसंत। इसका चैप्टर नंबर सेकंड हम स्टार्ट कर चुके थे, जिसका नेम था लाख की चूड़ियाँ। और ये मुझे आपको बार बार बताने की ज़रूरत नहीं है कि लाख की चूड़ियाँ चैप्टर में क्या स्टोरी थी। इसमें एक बदलू काका थे और एक लेखक थे जो अपनी चूड़ियों को लेके बात करते हैं। वो लाख की चूड़ियाँ बनाते हैं, फिर धीरे धीरे कांच की चूड़ियों के आने की वजह से उनके धंधे में भारी गिरावट आ जाती है। इस चैप्टर में से मैंने आपको क्वेश्चन आंसर्स करा दिए थे और इसका ये वाला क्वेश्चन जो हमारा आपको दिख रहा होगा, क्वेश्चन नंबर टू तक हो गया था कि आपको ननियाल में सबसे ज़्यादा क्या अच्छा लगता है, यानी कि आपको छुट्टियों में कहाँ जाना पसंद है और अगर वहाँ जाना पसंद है तो क्यों पसंद है, और वहाँ की दिनचर्या में यानी रूटीन में और आपके यहाँ के रूटीन में क्या फ़र्क है, तो वो आपने बता दिया था। फिर मशीनी युग में अनेक परिवर्तन आए हैं, आप ध्यान से सुनिएगा। मशीनी युग में अनेक परिवर्तन आए, दिन होते रहे हैं, सॉरी होते रहते हैं। आप अपने आसपास से इस प्रकार के किसी परिवर्तन का उदाहरण चुनिए और उसके बारे में लिखिए। यानी कि मशीनों के आने से हर चीज़ में, हर काम में फ़र्क आने लगा है, आने लगा है ना बेटा। यानी कि पहले लोग हाथ से कपड़े धोते थे, अब मशीनों से धोते हैं। पहले चरखे से कपड़े बनते थे, कॉटन के कंबल बनते थे, लेकिन अब मशीनों से होता है वो भी काम। फर्नीचर की कटिंग मशीनों से होती है, यानी कई सारी चीज़ें हैं जो मशीनों से होने लगी हैं। या फिर ये कह दें कि सारी की सारी चीज़ें जो पहले हाथों से बनती थी वो अभी मशीनों से बनने लगी हैं। तो इसमें से आपको भी एक एग्जाम्पल देना है। तो यहाँ देखिए, आज के इस मशीनी युग में हर छोटा बड़ा काम मशीनों के माध्यम से होने लगा है। इसलिए इस युग में आए दिन अनेक क्षेत्रों में परिवर्तन होते रहते हैं। जीवन से जुड़ा ऐसा कोई भी क्षेत्र शेष नहीं रहा जहाँ परिवर्तन नहीं देखा जा सकता, चाहे वह यातायात का क्षेत्र हो, संचार का क्षेत्र हो, स्वास्थ्य का क्षेत्र हो या कृषि का क्षेत्र हो, सभी में बढ़ते परिवर्तन का प्रभाव स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है। उदाहरण के लिए कृषि क्षेत्र को ही लिया जाए तो जहाँ पहले किसान अपने हाथ और बैलों की सहायता से कार्य करता था, आज वही कृषि मशीनों की सहायता से की जाने लगी है। कृषि की जुताई, बुवाई, निराई, सिंचाई और कटाई मशीनों के द्वारा दिनों का काम घंटों में पूरा कर लिया जाता है। इसका सुपरिणाम यह हो रहा है कि उत्पादन में वृद्धि हो रही है और कुपरिणाम की दृष्टि से किसान बेकार और मजदूर बेरोजगार हो गए हैं। वे अपनी रोजी रोटी कमाने के लिए शहरों की ओर जाने लगे हैं। परिणाम स्वरूप बेरोजगारी और बढ़ रही है। शायद आपने इस क्वेश्चन को समझ लिया होगा, लेकिन फिर भी मैं आपको एक बार समझाना चाहूँगी। इसका मतलब ये है कि जो मशीनी युग के आने से हर काम मशीनों से होने की वजह से लोगों के हाथ जो है वो एक बोले तो निकम्मे हो गए हैं, यानी कि हाथ काम करना चाहते हैं, काम उनको आता भी है, फिर भी उनके पास करने को कोई काम नहीं है। और इसका एग्जाम्पल दिया इन्होंने, जैसे कि कृषि के क्षेत्र में, यानी कि पहले जो बुवाई, निराई, गुड़ाई, कटाई सारी हाथों से होती थी, सारे मजदूर बुलाए जाते थे, तो वो सब काम अभी किससे होता है? मशीनों से। जुताई भी ट्रैक्टर से होने लगी है। तो इससे क्या हुआ है कि जो उत्पादन है वो तो वृद्धि हुई, यानी जो प्रोडक्शन होता था, जो भी मिलता था, जो भी बनता था खेत में, वो तो बढ़ गया। काम हालाँकि जल्दी भी होने लगा, जो काम हाथों से होता था उससे जल्दी होने लगा मशीनों से, लेकिन नुकसान ये हुआ कि जो काम हाथों से करने पे लोगों को मजदूरी मिलती थी वो अब नहीं मिल रही, क्योंकि वो तो पैसे मशीन ले जा रही है। तो इसीलिए लोग बेरोजगार हो रहे हैं और इसका एक अच्छा परिणाम है कि वृद्धि हो रही है उसके उत्पादन में, चीज़ें बढ़ रही हैं, लेकिन इसका दुष्परिणाम यानी बुरा प्रभाव ये है कि लोगों को रोज़गार नहीं मिल रहा है। अब क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, बाजार में बिकने वाले सामानों की डिज़ाइनों में हमेशा परिवर्तन होता रहता है। आप इन परिवर्तनों को किस प्रकार देखते हैं? आपस में चर्चा कीजिए। तो बाजार में बिकने वाले सामानों की डिज़ाइन में हमेशा परिवर्तन होता रहता है। इन डिज़ाइनों में होने वाले परिवर्तनों को हम समाज की बदलती मनोदशा, रुचि और फैशन में आ रहे परिवर्तन के रूप में देखते हैं। यानी कि हर चीज़ में परिवर्तन आ रहा है। जैसे कि घरों की डिज़ाइन, घरों के जो नक्शे होते हैं वो, घरों की जालियों की डिज़ाइन, फर्नीचर की डिज़ाइन, लोगों के जैसे कि कपड़ों की पहनने के तरीके, फैशन, लाइट की फिटिंग, घरों की डेकोरेशन, यानी सारी की सारी चीज़ों में परिवर्तन आ रहा है। तो वो परिवर्तन किस प्रकार हैं? तो इस प्रकार है कि बाज़ारों में बिकने वाले सामानों की डिज़ाइन में हमेशा चेंज तो होता ही है, यानी परिवर्तन तो होता ही है। और इन डिज़ाइनों में जो परिवर्तन होते हैं वो किस पर डिपेंड करते हैं? लोगों की मनोदशा, यानी जैसे लोगों के मन होते हैं वैसे वो करते हैं, मूड होते हैं वैसे करते हैं, रुचि यानी उनका इंटरेस्ट और फैशन, फैशन के हिसाब से भी लोग चलते हैं और इसीलिए चेंज होते रहते हैं। फिर है क्वेश्चन नंबर फाइव, हमारे खान पान, रहन सहन और कपड़ों में भी बदलाव आ रहा है। इस बदलाव के पक्ष विपक्ष में बातचीत कीजिए और बातचीत के आधार पर लेख तैयार कीजिए। यानी कि हमारे खान पान, खाना पीना, रहन सहन, कपड़े, इन सब में भी तो चेंज हो रहा है। तो वो चेंज क्या हो रहा है उसके पक्ष में, यानी कि उसके बारे में अच्छी बात है, उसके होने से क्या अच्छा हो रहा है, और विपक्ष में यानी उसके होने से क्या बुराई है, दोनों के बारे में आपको बताना है। तो यहाँ देखिए, यह सच है कि बढ़ते पाश्चात्य सभ्यता के प्रभाव के कारण हमारे खान पान, रहन सहन और कपड़ों में तेजी से बदलाव आ रहा है। इस बदलाव को जहाँ पुरानी पीढ़ी देर से स्वीकार करती है, वहीं नई पीढ़ी इसे तुरंत स्वीकार कर लेती है, क्योंकि पुरानी पीढ़ी के पहले ऐसा न देखने के लिए कारण उसका विरोध करना स्वाभाविक होता है। फिर वह जमाने को देखकर धीरे धीरे अपने में भी बदलाव ला लेती हैं। इस प्रकार पक्ष विपक्ष में चर्चा करके अपने विचारों के अनुसार स्वयं लेख तैयार करें, यानी कि आपको भी इसका लेख तैयार करने को बोला है। तो ये तो मैंने आपको आइडिया दे दिया है, यानी आप बोलेंगे कि ये सच है कि पाश्चात्य सभ्यता, यानी कि लोग पहले धोती कुर्ता पहनते थे और घाघरी ओढ़ना ये पहनते थे, लेकिन अब क्या पहनते हैं? जीन्स, टॉप, स्कर्ट ये सब पहनते हैं ना, तो वो भी पाश्चात्य संस्कृति है। हर चीज़ों में, यानी कि आपकी हेयर स्टाइल देख लो, आपका मेकअप देख लो, आपकी शादियों के तरीके देख लो, तो उससे उसका प्रभाव हमारे खान पान पर भी है। यानी हमारे खाने की जो डिशेज़ होती थी वो पहले अलग होती थी। पहले ज़माने में हमारे जो दादी होती थी, मम्मी होती थी, पर दादी होती थी, वो सब क्या खाते थे? दलिया, रबड़ी, जैसे कि वो छाछ और चावल को बना के जो मतलब बनता है, मिला के बनता है, वो ये सब खाते थे, वो सब हेल्दी होता था। लेकिन अब धीरे धीरे चीज़ों को हेल्दी के साथ साथ उनके टेस्ट, उनके कलर, उनको भी देखा जाता है। यानी जो वेस्टर्न वहाँ की जो कल्चर है वो हमारे अंदर धीरे धीरे आ रहा है। और उसका फ़र्क ये है कि जो पुरानी पीढ़ी है, पुरानी पीढ़ी यानी हमारे पेरेंट्स, हमारे दादी, हमारे मम्मी, हमारे पापा, वो इन सबको अपनाने में थोड़ा टाइम लगाते हैं। और जो अभी के बच्चे हैं, जैसे कि आप, हम, इसको जल्दी से स्वीकार कर लेते हैं। लेकिन जैसे ही टाइम बीतता जाता है, सबको उस चीज़ को, सच्चाई को स्वीकार करना ही होता है। यानी धीरे धीरे उसको सब स्वीकार कर लेते हैं और यही इस बात की सच्चाई है। तो आपको भी अपने विचार इस बारे में लिखने हैं। तो आज का आप होमवर्क देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर थ्री, ये नीचे वाला, ये आपको पूरा भी दिख रहा होगा। ये देखिए बेटा, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक, ठीक है। अब स्क्रीनशॉट लेके आप कर सकते हो। उसके बाद आपका है question number four and five, ये जो आपको ऊपर दिख रहा है, इसमें आपको पूरा सेम टू सेम नहीं करना है, इसमें आपको पूरा सेम टू सेम नहीं करना है, यानी कि अपने मर्जी से भी इसको बनाना है। और क्वेश्चन तो आपको आपकी बुक में मिल जाएंगे, सिर्फ आंसर के लिए आपको इस वीडियो में ज़रूरत पड़ेगी, तो आप अच्छे से इसको सुने और लिख लें। अब जो मोस्ट इम्पोर्टेंट बात जो मैं आपको आज बताना चाहती हूँ वो ये है कि बेटा आप लोग जो वर्क है, आजकल वीडियोस के व्यू कम आ रहे हैं, बहुत कम बच्चे हैं जो वीडियोस को देख रहे हैं, तो शायद मुझे ऐसा लग रहा है कि बच्चे वीडियोस को उसी टाइम देखते हैं जब उनको पता चलता है कि हमारे यूनिट टेस्ट है या हमारे हाफ ईयरली एग्ज़ाम है या एनुअल एग्ज़ाम है। तो आपके हाफ ईयरली एग्ज़ाम भी होंगे, एनुअल एग्ज़ाम भी होंगे, लेकिन उससे पहले आपको पढ़ना ज़रूरी है।
इस बार तो आपने जैसे तैसे टेस्ट दे दिया, आपने कहीं से चीटिंग भी कर ली, कहीं से कुछ तुक्का भी लगा दिया, कहीं फ्रेंड से भी कुछ ले लिया, लेकिन फ़र्स्ट यूनिट टेस्ट जो था वो बहुत ही छोटा था, यानी फ़र्स्ट सेकंड चैप्टर था, सिलेबस भी कम था तो ढूंढना भी ईजी था। लेकिन अभी जो सिलेबस होगा वो आपका काफ़ी ज़्यादा होगा, क्योंकि हाफ़ ईयरली एग्ज़ाम ऐसे ही नहीं होता, वो सेवेंटी मार्क्स का होता है और एनुअल एग्ज़ाम भी बड़ा होता है तो उसका सिलेबस आपको ढूँढने में बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और ढूंढते ढूंढते आप थक जाओगे, आखिर आपको ज़रूरत पड़ेगी आपकी कॉपी की जिसमें आपने ये सब लिखा हो। तो अच्छा होगा कि आप ये सब लिख लें ताकि आपको आगे जाके प्रॉब्लम ना हो। और ये बात भी फिक्स है कि ज़रूरी नहीं है कि आपके जैसे टेस्ट हुए हैं घर पे बैठ के, वैसे आपके एग्ज़ाम भी हो, आपके एग्ज़ाम स्कूल में भी हो सकते हैं, तो वहाँ आपको ना तो चीटिंग करने को मिलेगी, ना ही कोई बताने वाला होगा। तो किसी के भरोसे ना रहे और ये भी ना सोचे कि मेरा फ्रेंड नहीं पढ़ता या फिर मेरी फ्रेंड नहीं पढ़ती, वो तो मज़े करती है, मैं क्यों करूँ। तो ये सब ना सोचें, पढ़ाई के मामले में आप खुद का सोचें तो आपके लिए अच्छा होगा और अच्छे से ध्यान दें। अब हमारा एक और वीडियो होगा इस चैप्टर का और फिर उसके अगला वीडियो होगा हमारे न्यू चैप्टर का। Okay, thank you.